सब्सक्राइब कीजिए एक्सपेटिजिट बीच चैनल को और बेल आइकन को दबा के हर एक नए वीडियो उसका नोटिफिकिशन पाईए तो सबस्क्राइब के थर्ड एपिसोड में आपको स्वागत है इसमें मैं आपको फिर से कुछ इंट्रेंडिंग टॉपिक के बारे में डिसकस करने वाला हूं तो चले स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहला तॉपिक यह है जो जियो ने लॉंच कर दिया है अपना अपना अफर तो देखने कौन सा अच्छा है आपके लिए सबसे पहली बात तो यह है कि जियो ने जब 1.99 का 1.2 GB per day 4G data obviously और unlimited calling message roaming सब फ्री करके 28 days का validity दे दिया है उसके बार आपका 2.99 plan में 2 GB per day 28 days का validity मिल जाता है लेकिन Vodafone ने लॉंच कर दिया है similar kind of offer जिसमें आपको 198 rupees में 1 GB 4G data per day 28 days तक मिल जाता है लेकिन अगर आप Vodafone में अभी भी नहीं आने वाला हो तो आपको देना पड़ेगा 229 rupees जो same offer मिल जाता है मैंसर रोमिंग सबकुछ फ्री बात करते हैं Airtel की Airtel ने लॉंच कर दिया 199 rupees में ही आपको 1 GB 4G data per day 28 days तक वैले दिती आगी call रोमिंग फ्री सबकुछ फ्री उसके बार आपको बात करते हैं अगर 2 GB per day के लिए data की बात करें तो उस पर आपको देना पड़ेगा 349 rupees जो की 50 rupees higher है as compared to Jio बात करते हैं अब idea की idea ने कर दिया कुछ कमाल क्योंकि idea ने एक अच्छा टांसन कर्दिशन रखा जैसे 179 के आपको रिचार्ज कराना है अगर आप कर दें तो ठीक है अब हो गया यह plan अब आपके उपर depend करते हैं आपके location पर जिसका नेट वाक अच्छा है तो आप उसको रिचार्ज कर सकते हो अगली report यह कहती है कि दोस्तों Snapdragon 845 जो की powerful था Apple A11 Bionic chip को छोड़ के क्योंकि वह तो बहुत जारा powerful है लेकिन जो Huawei का Kirin processor है जो की 970 सीरीज वाला है उसने कर दिया Snapdragon 845 को बीट बेंचमर रिजल्ट यह कहती है कि जो Kirin का 970 processor को स्कोर्ट हुआ था 2,13,000 के आसपा जो की 7% higher है as compared to Snapdragon 845 तो अच्छी बात है Huawei बहुत काम कर रहा है अपने Kirin processor को ज्यारा powerful बनाने का तो काम तो चलता रहेगा लेकिन यह बात तो नोतिश करना है कि Snapdragon हर एक software के साथ match हो जाता है लेकिन आपको जो Apple का Bionic chip है या तो आप Samsung का Exynos मान लो या तो इसका Huawei का Kirin मान लो सब अपने अपने platform के लिए बना हुआ है सब के लिए नहीं चलो यह हो गया अगले topic यह है कि Oppo launch कर रहा है एक नया phone जिसका नाव है Oppo A83 जो के launch होगा 30 December को इंडिया में जिसका price रखा है almost मतलब हो सकता है 12,000 के आसपास अब 12,000 के आसपास आप क्या features expect करते हो चलो मैं बता रहता हूँ basically इसमें आपको CP मिलेगा Mediatek 6737T processor जो की octa-core है 2.5 GHz है मतलब Mediatek 6737 12,000 रुपे में वाउ चलो जो भी हो इसमें आपको RAM पता हो कितना है RAM है आपको 2 GB बस और आपका ROM है 16 GB मतलब कमाल है ना बैटरी आपको मिल जाता है 3050 MH का तो ठीक है 3000 MH ठीक था कह सकते हैं लेकिन बात यह है कि आपका 5.7 इंच वाला डिस्प्ले है जो HD Plus Full HD भी नहीं है HD Plus दिस्प्ले है तो अब क्या बताए स्नाप ड्रेगांटर देगा ने अट लिस्ट मेडिया टेक का हेलियो P10 या तो 25 यह सब दे रहे था तो अच्छा रहा था चलो अपवर्ड विवो का तो आप नाइस हो आगे कुछ चलो जो कि अगल डेलाइट रॉनिंग हैड लैंप मिल जाएगा जो कि LED बेस्ट होगा उपर से आपको फ्रॉंट रियर जोनों साइट में डिस्प्रेग मिली जाएगा वह बेसिक बात है बोलने में यह आ रहा है कि 2018 में सार्टिंग में इसका बूकिंग स्टार्ट हो जाएगा इसमें आपक के एपिसोड में बस इतना है था मुझे उम्मीड है आपको अच्छा लगा होगा यार लगा है तो लाइक करो शेयर करो कमेंट करो अगर कुछ भी प्रॉब्लम है यार मन में कुछ डाउट हो तो निचे कमेंट में बताओ और चैनल को जरू सब्सक्राइब करो कि मैं इस त एपिसे प्रॉब्लम है भी और सामन में जरुब्लम है यार लगा है झाल झाल